Hello everyone, welcome back to our channel. तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे class 10th math chapter 12 exercise 12.1। इससे पहले वाली वीडियो में हम कवर कर चुके हैं introduction. यदि अभी तक आपने introduction नहीं देखा है तो सबसे पहले जाकर आप introduction देखें, उसके बाद ही आप आगे की एक्सरसाइज स्टार्ट करें, जिससे आपको एक एक क्वेश्चन समझ में आएगा। तो हम सबसे पहले बात करते हैं exercise 12.1 question number first की। तो क्वेश्चन नंबर 1 में क्या दिया गया है, two cubes each of volume 64 centimeter cube are joined end to end, find the surface area of the resulting cuboid. देखो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, हमारे पास दो क्यूब है और हर एक का वॉल्यूम हमारे पास कितना दे रखा है, 64 सेंटीमीटर क्यूब, और उन दोनों को एंड टू एंड पर ज्वाइन किया गया है। तो हमारे लिए क्या फाइंड करना है, Surface Area फाइंड करना है क्यूबॉइड का। जब ये रिजल्टेंट, जैसे ही हम इन दोनों को ज्वाइन करते हैं तो ये हमारा क्या बन जा रहा है, एक तरीके से क्यूबॉइड बन जा रहा है। तो हमें इस क्यूबॉइड का पूरा का पूरा Surface Area फाइंड करना है। तो Surface Area का फॉर्मूला क्या होता है, two into L into B plus B into H, H into L, ये हमारा फॉर्मूला होता है। तो इसके लिए हमारे लिए क्यूबॉइड की क्या चाहिए, लेंथ चाहिए, हाइट चाहिए और ब्रेथ चाहिए, जिससे हम इसका Surface Area फाइंड कर सकें। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, क्यूबॉइड की साइड, ये हमारी क्या हो जाएगी, ये हमारी हो जाएगी हाइट, ये हमारी हाइट, और ये हो जाती है हमारी ब्रेथ, और ये हो जाएगी हमारी पूरी की पूरी ये ब्रेथ हो जाएगी, और ये पूरी की पूरी हमारी क्या हो जाएगी, लेंथ हो जाएगी। तो ये लेंथ किससे मिलके बनी है, सर जो हमारी क्यूबॉइड की है ना, दो दो साइड से क्यूबॉइड की। तो सबसे पहले हम क्यूबॉइड की एक साइड फाइंड कर लेते हैं। सबसे पहले हमें क्यूबॉइड की साइड फाइंड होगी, क्योंकि क्यूबॉइड में क्या होती है, सभी साइड आपस में इक्वल होती है। तो हम पहले एक साइड को फाइंड कर लेंगे। जैसे ही हम एक साइड को फाइंड कर लेंगे तो हमारे लिए हाइट मिल जाएगी, फिर ये इस तरीके से हमारी ब्रेथ मिल जाएगी, बेस मिल जाएगा इसका, फिर हाइट। फिर ये लेंथ कैसे मिलेगी, एक ये यहाँ से लेके एक तो ये हो जाएगी, और उसमें हम दो लेंथ को प्लस कर देंगे। देखो किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी साइड फाइंड करते हैं, वो कैसे करेंगे, क्यूबॉइड की साइड हमारे पास वॉल्यूम की मदद से साइड फाइंड कर लेंगे। कैसे, यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन, यहाँ पे लिखेंगे वॉल्यूम ऑफ क्यूब। तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब हमारा क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ क्यूब साइड का, हम साइड का क्यूब कर देंगे, ठीक है। तो हमारा वॉल्यूम कितना दे रखा है यहाँ पे, 64 सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। और हमारे पास साइड क्यूब होगा, यहाँ पे स्क्वायर नहीं होगा, हमारा क्यूब होगा। और ये साइड क्यूब को हमने एज it is लिखा। वॉल्यूम ऑफ क्यूब हमारा ये क्या रखा, ये पहले एक एक वॉल्यूम का यूज कर रहा है, एक क्यूब का यूज कर रहा है, उसकी साइड निकालना है एक क्यूब की। तो ठीक है, अब यहाँ पे हमारा क्यूब रूट है, तो यहाँ पे भी हम क्या कर देंगे, क्यूब रूट, यहाँ पे भी क्यूब रूट कर देंगे, और यहाँ पे भी हमारा क्या हो जाएगा, क्यूब रूट हो जाएगा। तो ये क्यूब रूट से ये क्यूब रूट कैंसिल हो जाएगा, और इसको क्यूब रूट से हमसे कैसे लेंगे, सबसे पहले हम यहाँ पे क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। तो हम जैसे ही एलसीएम लेंगे ना, तो हमारे यहाँ पे क्या जाएगा, सिक्स फोर का, फोर का क्यूब क्या होता है, 64 होता है। देखो किस तरीके से यहाँ पे 4 का करते हैं, फोर वन जा फोर, यहाँ पे हो जाएगा, फिर यहाँ पे करेंगे तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फिर फोर, फिर यहाँ पे कितना बचेगा फोर। और हमको पता है जब भी हम क्यूब क्यूब फाइंड करते हैं तो तीन वैल्यू को एक साइड, तो हम तीन वैल्यू को एक साइड निकालेंगे, वो हमारा क्या निकल के आएगा फोर। तो हमारे लिए साइड कितनी मिल चुकी है फोर सेंटीमीटर, इसकी फोर सेंटीमीटर हमारे लिए एक साइड मिल चुकी है। अब इस साइड से हम इन दोनों को फाइंड कर सकते हैं। अब देखो, अब यहाँ पे इतना तो समझ में आया। अब सबसे पहले क्या लिखेंगे लेंथ ऑफ क्यूबॉइड, क्यूबॉइड। तो हमारी लेंथ ऑफ क्यूबॉइड क्या हो जाएगी एल, एल क्या हो जाएगी, लेंथ कितनी दी है टू इंटू में ये ए है ये भी है टू ए, तो यहाँ पे हमारी एट निकल के आ जाएगी, लेंथ हमारी एट आ जाएगी, क्योंकि क्यूबॉइड की सभी साइड इक्वल है, दोनों क्यूबॉइड का सेम वॉल्यूम है तो हमारे पास सेम साइड मिलेगी। तो अब उसके बाद करते हैं height, height of cuboid, height S से डिनोट करेंगे, हाइट क्या निकल के, हाइट भी हमारी एच, तो हमारी क्या निकल के, ये भी हमारी फोर सेंटीमीटर। अब बेस ब्रेथ की बात करते हैं, इसकी ब्रेथ हमारे पास कितनी निकल के जाएगी, इसकी ब्रेथ भी हमारे पास क्या निकल के जाएगी फोर सेंटीमीटर। अब यहाँ पे फॉर्मूला लगा देते हैं, सरफेस, Surface Area बोल लो या फिर टोटल एरिया बोल लो, बात बराबर है। Surface area of cuboid formula हमारा क्या होता है two L into B plus B into H plus H into L. तो हम यहाँ पे लिखते हैं टू, लेंथ कितनी दी है हमारे पास एट, ब्रेथ कितनी दी है फोर, ब्रेथ हमारे पास कितनी दी है फोर, हाइट हमारे पास फोर, हाइट हमारे पास कितनी दी है फोर और लेंथ हमारे पास दी है एट। सिंप्लीफाई कर लेंगे। अब इसका इसके साथ इंटू करेंगे तो एट फोर जा थर्टी टू प्लस फोर फोर जा sixteen plus thirty two is equal to, अब यहाँ टू, टू को ऐसे एस लिखेंगे टू इंटू, अब इन सबको ऐड कर लेते हैं six seven eight nine ten zero, और यहाँ पे फोर, एक पावर आई थी four, five six seven eight, eighty is equal to two का इंटू कर देंगे two hundred sixty centimetre cube. Volume हमेशा किसमें आता है, क्यूब में आएंगे, तो हमें क्यूब ऐसा यूनिट लिखना जरूरी है, नहीं तो आपके मार्क्स कट सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो सबसे पहले आप इसे नोट करो। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोला गया है, a vessel is in the form of hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder. तो क्वेश्चन में हमारे पास क्या गेम बनेगा, हमारे पास कोई बेजल, बेजल का मतलब क्या, कोई एक बर्तन हैगा, वो किस फॉर्म में, हॉलो हेमिस्फीयर। हॉलो हेमिस्फीयर का मतलब होता है खोखला, खोखला है हमारा हेमिस्फीयर, और हेमिस्फीयर माउंटेड का मतलब ऊपर क्या रखा है हमारे पास, माउंटेड हैगा सिलेंडर, वो भी सिलेंडर कैसा है, हॉलो सिलेंडर। हॉलो सिलेंडर का मतलब खोखला सिलेंडर है, खाली है अंदर से, वो किसके ऊपर रखा है, एक हेमिस्फीयर के ऊपर रखा है। आगे क्या बोला है, the radius, the diameter of the hemisphere is 14 centimetre. और जो डायमीटर है जो हमारा हेमिस्फीयर, ये क्या हमारा एक हेमिस्फीयर, इसका हमारे पास डायमीटर दे रखा है। डायमीटर कितना दे रखा है, पूरा का पूरा 14 सेंटीमीटर दे रखा है। और आगे बोला गया the height of the vessel is 13 centimetre. और जो हमारे पास बेजल है, जो भी बेजल है मतलब कोई ये बर्तन है पूरा का पूरा, पूरी हाइट इसकी हमारे पास कितनी दे रखी है, 13 सेंटीमीटर रखी लगी। आ क्या बोला है, find the inner surface area of the vessel. तो हमें इसके अंदर का Surface Area फाइंड करना है, जो भी हमारा ये वेसल है पूरे का अंदर, अंदर का Surface Area फाइंड करना है। तो हम इसे किस तरीके से फाइंड करें, देखो ना ही हमारे पास इसका कोई टॉप दे रखा है सिलेंडर का, और ना ही हमारे पास जो हेमिस्फीयर है इसका टॉप दे रखा है। तो हम सीधे क्या लगा दें, यहाँ पे कर्व Surface Area का फॉर्मूला लगा देंगे। देखो सबसे पहले तो हमारे लिए इसकी रेडियस पता होना चाहिए। देखो जो रेडियस हमारी सिलेंडर की होगी वही रेडियस हमारी किसकी होगी, हेमिस्फीयर की। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं रेडियस ऑफ सॉल्यूशन। सबसे पहले डालेंगे यहाँ पे solution, radius of hemisphere and cylinder, क्योंकि दोनों एक दूसरे के ऊपर है। तो हमारे पास डायमीटर कितना दे रखा है 14, उसे 2 से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास ये क्या निकल के आ जाएगा, रेडियस। तो हमारे पास रेडियस कितनी निकल के आ गई, 7 सेंटीमीटर। अब देखो ये देखो ये हमारे पास 7 सेंटीमीटर है, तो इसकी हमको पता है जो हमारा ये क्या आएगा हेमिस्फीयर। तो हेमिस्फीयर में जितनी हमारी जितनी हमारी रेडियस रहती है उतनी हमारी क्या होगी, हाइट होगी। तो इसकी हाइट हमारी कितनी हो जाएगी, 7। तो हम इसमें 7 माइनस कर देंगे तो ये हमारे पास सिलेंडर की हाइट निकल के आ जाएगी। तो यहाँ पे लिखेंगे height of cylinder, height of cylinder. Cylinder की हाइट हमारी क्या हो जाएगी, 13 में से माइनस कर देंगे हम 7, तो हमारे पास 6 सेंटीमीटर क्या निकल के आ जाएगी, ये हमारी सिलेंडर की हाइट निकल के आ गई है। ठीक है, सिलेंडर की हाइट हमारे पास यहां से लेके यहां तक कितनी मिल गई, 16 सेंटीमीटर। अब हमें क्या निकालना है, इनर Surface Area निकालना है। यहां पे लिखेंगे inner the inner surface area of the vessel. तो हम क्या कैसे निकालेंगे, यदि हमने इसका कर्व Surface Area प्लस कर दिया और इसका कर्व Surface Area निकाल लिया तो हमारे पास दोनों का क्या निकाल के आ जाएगा, इनर सरफेस निकल के। देखो इन दोनों के टॉप दे रखे होते तब जाके हमारे लिए थोड़ा चेंजेस करना पड़ते यहाँ पे लिए, लेकिन हमारे पास टॉप मॉप कुछ भी नहीं के बने तो हम सिंपल कर देंगे। देखो आगे क्वेश्चन आएंगे तो थोड़ा और क्लियर होगा उनमें। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे curved surface area of cylinder plus curved surface area of hemisphere. Curved surface area of cylinder क्या होता है हमारा, 2 पाई आर स्क्वायर 2 पाई आर एच। यहाँ पे लिखेंगे 2 पाई आर एच प्लस हमारा कर्व्ड Surface Area ऑफ हमारा 2 पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा 2 पाई आर स्क्वायर. ठीक है, ये हमारा क्या हो जाएगा, हमारे पास curved surface area of cylinder हो जाएगा। अब सबसे पहले हम यहाँ से कॉमन ले लेंगे, 2 कॉमन आ जाएगा, पाई कॉमन आ जाएगा, एक यहाँ से आर कॉमन हो जाएगा। ठीक है, अंदर क्या बचेगा हमारा, यहाँ पे एच, एच की वैल्यू हमारे पास कितनी दी है, 6, यहाँ पे सॉरी एच बचा है अभी पहले वैल्यू बाद में, यहाँ पे एच बच जाएगा और एक हमारा आर बच जाएगा, क्योंकि हमने रेडियस इसलिए कॉमन ले ली है क्योंकि दोनों की रेडियस हमारी सेम है, सिलेंडर की भी सेम है और साथ ही साथ में हमारी हेमिस्फीयर की भी सेम है, इसलिए हमने कॉमन ले ली यहाँ से। अब यहाँ पे वैल्यूज पुट करेंगे, टू इंटू ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन, रेडियस हमारी कितनी दी है 7, हाइट प्लस रेडियस, रेडियस हमारे पास कितनी है 7, तो जैसे ही मैं ये दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। तो अब इन दोनों को इंटू करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, 44 इंटू थर्टीन। जब हम 44 इंटू थर्टीन कर देंगे तो हमारा ओवरऑल आंसर निकल के आ जाएगा 576 सेंटीमीटर क्यूब, सॉरी सेंटीमीटर। यहाँ पे हमारे पास कर्व Surface Area पूछा तो हमारे पास स्क्वायर में निकल के जाएगा। वॉल्यूम का बात करते तो हम किसमें निकालते, क्यूब में निकालते, ठीक है। यही था हमारा क्वेश्चन नंबर 2। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। तो सबसे पहले आप इसे नोट करो। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की। क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोला गया, a toy is in the form of cone of radius 3.5 centimetre mounted on a hemisphere of same radius, उसकी सेम रेडियस। देखो क्वेश्चन में क्या बोला गया हमारे पास, हमारे पास एक टॉय है वो कि किसके फॉर्म में, कोन के फॉर्म में, जो कि कोन हमारे किसके ऊपर रखी है, हेमिस्फीयर के ऊपर रखी है। और जो हमारी कोन की रेडियस है वो हमारे पास रेडियस कितनी दे रखी है, हमारे पास रेडियस है 3.5 सेंटीमीटर, 3.5 सेंटीमीटर। और सेम रेडियस, सेम रेडियस हमारी किसकी है, हेमिस्फीयर की, ये हमारे पास क्वेश्चन में दे रखा है। The total height of the toy is five fifteen point five centimetre. जो हमारा टॉय है ना उसकी टोटल हाइट हमारे पास कितनी दे रखी है, 15.5 सेंटीमीटर, ये हमारे पास गिवन है। और आगे क्या बोला गया, find the total surface area of toy. तो हमें टोटल Surface Area फाइंड करना है टॉय का। मैं आपको एक बार और क्वेश्चन फिर से समझा देता हूँ। हमारे पास एक टॉय है वो कि किसके फॉर्म में हैगा, एक कोन के फॉर्म में, जो कोन किसके ऊपर रखी हैगी, एक हेमिस्फीयर के ऊपर दे रखी है। और जो हमारी कोन है जिसका रेडियस हमारे पास कितना दे रखा है, 3.5 सेंटीमीटर दे रखा है, और सेम रेडियस हमारा हेमिस्फीयर का है। और हमारे पास टोटल हाइट ये दे रखी है 15.5, और हमारे टोटल Surface Area ऑफ किसका फाइंड करना है, टॉय का टोटल Surface Area फाइंड करना है। तो किस तरीके से फाइंड, यदि हम इसका कर्व सरफेस, कर्व सरफेस मतलब टोटल सरफेस, इसका टोटल सरफेस प्लस कर दें कर्व सरफेस, और इसका टोटल सरफेस, सरफेस मतलब बाहर का, तो हमें इन दोनों का सरफेस प्लस कर देंगे तो हमारे पास टोटल सरफेस निकल के आ जाएगा, पूरे टॉय का निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा कोन का फॉर्मूला क्या आता है, पाई आर एल, प्लस क्या कर देंगे हम, ये surface area of hemisphere 2 pi r square, ये होता है। तो हमें सबसे पहले यहाँ पे स्लेंट हाइट की जरूरत पड़ेगी, ये क्या होती है हमारी स्लेंट हाइट होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसकी स्लेंट हाइट फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चन में गिवन है उसे राइट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में यहाँ पे लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे height of cone and hemisphere. हमारे पास कितनी दे रखी है हाइट और कोन हेमिस्फीयर की हाइट, हमारे हाइट की बात करेंगे ना, नहीं सॉरी रेडियस। सबसे पहले हम यहाँ पर रेडियस, रेडियस हमारे पास सेम है, यहाँ पे लिखेंगे रेडियस, ठीक है, तो रेडियस हमारे पास यहाँ पे कितनी दे रखी है, रेडियस हो जाएगी 3.5 सेंटीमीटर। और अब बात करते हैं हम स्लेंट हाइट की। तो स्लेंट हाइट का हमारा फॉर्मूला किस तरीके से फाइंड करते हैं, कोन के स्लेंट हाइट फाइंड करेंगे तो क्या हो जाएगा, R square plus H square. तो सबसे पहले तो हमारे लिए कोन की हाइट की जरूरत पड़ी, क्योंकि यहाँ पे क्या आ रहा हाइट। सो यहाँ पे लिखिए, सो यहाँ पे लिखिए the height of the cone. तो हाइट किस तरीके से फाइंड कर लेंगे हम कोन की, ये देखो ये हमारा कितना है, इतना हेमिस्फीयर की हाइट है। हेमिस्फीयर की जितना रेडियस रहती है उतनी सेम उसकी हाइट रहती है। हमने ये सब आपको इंट्रोडक्शन में बताया। यदि हम यहाँ पे 15.5 माइनस थ्री थर्टीन पॉइंट फाइव माइनस कर देंगे तो हमारे पास 12 सेंटीमीटर ये क्या निकल के आएगी, इसकी हाइट निकल के आ गई, ये हाइट निकल के आ गई 12 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे सॉल्यूशन करते हैं। सबसे पहले हम रेडियस, अब यहाँ पे स्लेंट हाइट निकालते हैं। स्लेंट हाइट निकालेंगे तो ये आर रेडियस हमारे पास कितनी दी है, 30.5 सेंटीमीटर स्क्वायर प्लस, अब हम हाइट की बात करते हैं, यहाँ पे हाइट कितना हो जाएगा हमारा 12 का स्क्वायर। ठीक है, अब हम यहाँ पे स्क्वायर करते हैं। सबसे पहले हम 13 का स्क्वायर करेंगे, किसका 3.2 का, मतलब 34 5 का क्या कर रहे हैं हम स्क्वायर कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं स्क्वायर करने की, यहाँ पे 5 का स्क्वायर करेंगे, फिर यहाँ पे 3 का स्क्वायर करेंगे, फिर उसके बाद इन तीनों का आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं। 15 इंटू टू थर्टीन, पहले 15 इंटू टू थर्टीन, तो एक नंबर यहाँ से लेते हैं, फिर ये यहाँ पे पहुंच जाएगा, यहाँ पे जाएगा तो 2, और ये यहाँ पे पहुंच जाएगा तो हमारे पास कितना हो जाएगा 12। तो हमारे पास कितना आंसर निकल के आएगा 35 का स्क्वायर, और पॉइंट हमारा यहाँ पे दो नंबर के बाद लग जाएगा 12.5, ये हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। अब देखो, क्योंकि हमने ये दो नंबर की बात क्यों लगा दी है, क्योंकि स्क्वायर करेंगे तो नीचे क्या होगा, देखो हमने स्क्वायर करेंगे तो नीचे क्या होगा 100, इसका स्क्वायर कर रहा है तो यहाँ पे भी तो हमारा 100 होता है, इसलिए दो नंबर के पास पहुंच जाता है। ये इंट्रोडक्शन में हम बात कर चुके हैं। प्लस अब देखो, अब यहाँ पे हम रेडियस की बात करते हैं। अब इसका फ-, इसका तो आपको पता है 144, वैसे भी आप इस तरीके से भी निकाल सकते हो। कैसे, इसका करेंगे 2, इसका करेंगे 1, फिर इन तीनों का इंटू करेंगे 4, तो यहाँ से ले लेंगे एक 4, और यहाँ पे हमारे लिए कितना मिल जाता 2 4 अकेला, तो यहाँ से भी 4 और ये 1, ये सब ऐसे ही आ जाता है। ये सब वैसे ही बता चुके हैं थोड़ा बहुत हमने इंट्रोडक्शन। अब इन सबको ऐड कर लेते हैं, ऐड करेंगे, ठीक है। तो ये तो हटा देता हूँ, 2.5 तो हमारा एज इट इज निकल आएगा, ये, ये इसके साथ हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा 6 और 6, फिर यहाँ पे करेंगे 5 5 और यहाँ हो जाएगा 1, ठीक है, ये हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं इसको, अब ये इस ये हमारे पास रूट, अब इसको किस तरीके से कर सकते हैं हम, अब इसका हमें क्या करना पड़ना पड़ेगा एलसीएम। एलसीएम लेंगे तो दो दो वैल्यू हमारी बाहर निकल के आ जाएंगी, तो हमारा मैं डायरेक्ट आंसर लिख देता हूं, हमारा आ जाएगा two point twelve point five centimetre. ये हमारी स्लेंट हाइट निकल के आ गई। ये आप निकाल सकते हो, आप इसका एलसीएम निकाल लेना, इस तरीके से एलसीएम लेना और एलसीएम में सबकी दो दो बार वैल्यू निकाले। ये 100 को हटा दो, ये दो, दो पॉइंट है ना, इसको आप अलग हटा दो और नीचे एक पॉइंट बात कर देना, क्योंकि ये रूट से बाहर निकला जाएगा, डिवाइड में क्या हो जाएगा हमारा 100। अब 100 ये भी रूट से बाहर निकल के आएगा तो 10 बाहर निकल के आएगा, डिवाइड में होगा ऊपर पॉइंट में पहुंचा देना, ठीक है, ये आप कर लोगे, ठीक है। अब यहाँ पे आप सीधे निकालते हैं टोटल Total surface area of toy, toy, toy हैगा, ठीक है। तो क्या है curved surface area of cone, और साथ ही साथ में हम किसका surface, curved surface area of hemisphere का, हेमिस्फीयर, इससे हमारा आंसर निकाल आएगा। तो curved surface pi R L plus, और हमारे पास टोटल सरफेस हेमिस्फीयर का क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ से सबसे पहले कॉमन लिया करो, देखो रेडियस सेम है तो हम यहाँ से रेडियस भी कॉमन ले लेते हैं। कॉमन वैल्यू क्या आ जाएगी, 22 पाई की वैल्यू, ऐसे पहले पाई वैल्यू लेते हैं, पाई कॉमन आ जाएगा और यहाँ से हमारा एक आर कॉमन है, यहाँ पे क्या बचेगा एल प्लस, यहाँ से 2 बच जाएगा और एक आर बच गया है। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ पे पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7, रेडियस कितनी जाएगी 3.5, एल की हमारी ये कितनी निकल के आ गई 12.5, स्लेंट हाइट 12.5, 2, रेडियस कितनी निकल के हमारे पास रेडियस कितनी दी है 3.5। अब, अब हम इसको सिंपली, तो देखो ये हमारा एक जीरो है तो यहाँ पे एक पॉइंट लगा लेते हैं, या तो ठीक है यहाँ पे ये 7 से करेंगे, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव और फाइव इससे फाइव टू जा टेन, ये कैंसिल हो जाएगा। फिर यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे कितना बचेगा 11। अब यहाँ से भी देखो ये भी हम यहाँ से कैंसिल कर सकते हैं, यहाँ से भी हम कैंसिल करेंगे तो हमारे पास इसको ही कैंसिल करते हैं, इसको नहीं करेंगे, या फिर हाँ ठीक है इसको कैंसिल कर रहे हैं, ठीक है ये इंटू में इसलिए आपस में कैंसिल हो जाएगा यहीं पे, या आपको कैंसिल नहीं करना है तो मत करो, अभी हम कर ही नहीं रहे जिससे आपको भी कंफ्यूजन नहीं होगी। यहाँ पे लिखेंगे 11, ये 11 बचेगा इंटू, और यहाँ पे ये इन पहले तो इन सबको ऐड कर लेते हैं, इसका इसको करेंगे thirty five into thirty five into two seventy, seventy हो जाएगा, लेकिन पॉइंट है तो हमारा क्या बचेगा 70, एक पॉइंट, और ये इसको प्लस कर देंगे साथ ही साथ में हम किसको कहते हैं 12.5, तो हमारा आंसर आएगा 5.789 और यहाँ पे जाएगा 1, यही हमारा निकल के जाएगा 789। एक मिनट चेक कर लेते हैं कहीं गलत तो नहीं है, नहीं है, हमारा सही है, ठीक है, यही हो जाएगा। और हमारा कोई मिस्टेक लग रही है क्या, नहीं, ठीक है। और जब हम इसका आपस में अब क्या करेंगे, इनका आपस में इंटू कर लेंगे, तो यहाँ पे लेकिन 19 11 का इंटू कर देंगे तो हमारा आंसर लगाएगा 5 और पॉइंट, ये दो नंबर पॉइंट हमारा पॉइंट एक ही नंबर के बाद था तो एक यहाँ पे ले लेंगे, उसके बाद हो जाएगा 9 9 14 1 10 10 1 और 2, ये हमारा आंसर निकल के आएगा 21 4.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये है हमारा कर्व्ड surface area of पूरे टॉय का, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की, तो आप ऐसे ही नोट करो।
तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। क्वेश्चन नंबर 4 में क्या बोला गया है, a cubical block side four, four side 7 centimetre is surmounted by a hemisphere. हमारे पास क्या है, एक क्यूबिकल ब्लॉक, क्यूबिकल मतलब हैगा क्यूब का, एक क्यूब का एक ब्लॉक है, क्यूब हैगा हमारे पास, एक ब्लॉक मतलब एक क्यूब हैगा हमारे पास, जिसकी साइड हमारे पास कितनी दे रखी है, 7 सेंटीमीटर। हमको पता है क्यूब की सभी साइड्स कैसी होती है, 7 सेंटीमीटर, तो इसकी ये सभी साइड कैसी हो जाएंगी, 7 सेंटीमीटर रहेगी। ठीक है, आगे क्या बोला है, what is the greatest diameter of the hemisphere. तो सबसे ज्यादा बड़ा, सबसे मैक्सिमम डायमीटर क्या हो सकता है इस हेमिस्फीयर का, हमसे ये क्वेश्चन में पूछा गया है, जितना से ज्यादा हो सके वो वाला डायमीटर पूछा गया है। आगे क्या बोला गया है, find the surface area of the solid, और उसके बाद हमारे पास Surface Area फाइंड करना है। Surface Area का मतलब है बाहर का एरिया, मतलब कर्व्ड Surface Area. ठीक है, तो अब हमें किस तरीके से करेंगे, तो सबसे पहले बात करते हैं what is the greatest diameter of the hemisphere. सबसे ज्यादा हेमिस्फीयर का डायमीटर कब हो सकता है, मतलब मैक्सिमम डायमीटर कब हो सकता है हमारा हेमिस्फीयर का। तो यहां पे लिखेंगे सॉल्यूशन, यहां पे लिखेंगे मैक्सिमम डायमीटर ऑफ हेमिस्फीयर हमारा कब हो सकता है, देखो कब हो सकता है, ये हमारी इसकी साइड कितनी है क्यूब की, 7 सेंटीमीटर का, तो मैक्सिमम भी इसकी साइड हमारा डायमीटर कितना हो सकता है, 7 सेंटीमीटर, उससे ज्यादा नहीं होगा क्योंकि उसका सरमाउंटेड उसके ऊपर रखा, उससे बड़ा नहीं रख सकते ना, सिर्फ उसने उस, यदि उससे बड़ा रखा तो उसका मतलब ये इसमें कवर हो जाएगा, इससे बड़ा कर दी हमने रेडियस तो ये क्या कर देगा, क्यूब को कवर कर लेगा जो हेमिस्फीयर है इसको। तो मैक्सिमम हम इसकी रेडियस कितनी कर, डायमीटर कितना कर सकते हैं, 7 सेंटीमीटर। तो पहला आंसर हो जाएगा हमारा 7 सेंटीमीटर कि इसका मैक्सिमम डायमीटर हमारा किसका कितना होगा, हेमिस्फीयर का 7 होगा। क्यों होगा, यदि हमने क्यूब के ऊपर बड़ा ले लिया हेमिस्फीयर, थोड़ा बड़ी रेडियस, तो क्या कर लेगा ये उसको कवर कर लेगा। यदि बड़ी रेडियस हो जाएगी हमारी क्यूब की तो इसको क्या कर लेगा, वो कवर कर लेगा अपने अंदर। ठीक है, तो इसकी रेडियस मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 7 हो सकती है। अब हम बात करते हैं आगे क्या बोला, find the surface area of the cube. अब हमें इसकी क्यूब बॉडी क्या करते हैं, सॉलिड जो भी हमारा सॉलिड हैगा ना इसका, अब हम क्या करते हैं, सॉलिड मतलब कोई एक बॉडी है बोल दिया गया है, तो हमें इसका Surface Area फाइंड करना है। तो यहाँ पर लिखेंगे Surface Area of solid. Surface Area को हम किस तरीके से प्लस कर देंगे, यदि हम कर्व इसके कर्व सरफेस ऑफ हेमिस्फीयर, यहाँ पे लिखेंगे curve surface area of हेमे, curve surface area of cube. सबसे पहले तो हम क्या लिखेंगे, cube plus curved surface area of hemisphere. लेकिन इसमें से एक चीज हमारे लिए माइनस करना पड़ी, क्यों, देखो हमने क्या कर दिया, इसके ऊपर रख दिया क्यूब को, रख क्यूब के ऊपर हमने क्या रख दिया, हेमिस्फीयर रख दिया। जैसे ही हमने हेमिस्फीयर रखा तो एक जो जितना सर्कल सा था सरफेस क्यूब का वो हमें क्या कर देंगे, माइनस करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि वो थोड़ी दिखा रहा है, हमें बाहर का एरिया फाइंड करना है, अंदर का थोड़ी करना है। तो जो जितना सर्किल, देखो ये रेडियस है, ये जो क्या हमारे इस तरीके से, ये क्या था हमारा हेमिस्फीयर था। अब ये हेमिस्फीयर हमने जैसे ही क्यूब के ऊपर रखा, मान लेते हैं ये हमारा यहाँ पे क्यूब के क्यूब के ऊपर रख दिया, तो जो क्यूब का एरिया होगा, ये जो एरिया जो सर्किल भर रहा है वो गायब हो जाएगा। तो हम क्या कर देंगे, माइनस बेस, बेस का मतलब है जो सर्कुलर शेप, जो सर्कल है ना हेमिस्फीयर का जो सर्कल है, इसको माइनस कर देंगे, बेस ऑफ हेमिस्फीयर। देखो क्यों कर रहा है, एक बार और बता देता हूं। देखो ये हमारा ऊपर क्या है, क्यूब है, क्यूब मान लो ये क्यूब ले लिया हमने, ये क्यूब है, क्यूब का ये मान लो ऊपर की साइड है। अब इसके ऊपर हमने जैसे ही हेमिस्फीयर रख दिया, ऐसे ही हमने हेमिस्फीयर रखा, तो ये जो सर्कुलर पार्ट है, ये जो इसका क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा, सर्कल का दिखेगा नहीं। तो हमारे पास उसको फाइंड नहीं करेंगे, तो उसमें से हम बेस, बेस मतलब वो सर्कल माइनस कर देंगे। तो हम यहाँ पे कर देंगे, इसका क्या होता है six A square curve surface area minus. अब उसके बाद हम बात करते हैं curve surface area of hemisphere, क्या होता है two pi r square plus, sorry यहाँ पे प्लस था, अब माइनस कर देंगे बेस ऑफ हेमिस्फीयर। बेस का मतलब वो नीचे का सर्कुलर पार्ट, तो एक तरीके से हम एरिया ऑफ सर्कल माइनस कर रहे हैं ना, नीचे का एरिया वो गोल गोल पार्ट आधा नीचे का वो हाफ बच रहा है, वो गोल गोल माइनस कर देंगे, वो हमारा एक तरीके सर्कल फॉर्म में। सर्कल का एरिया क्या होता है, pi r square, pi r square. तो हम इसमें से टू पाई आर में से माइनस पाई आर कर देंगे, तो हमारे पास क्या बचेगा, प्लस पाई आर स्क्वायर. और क्या कुछ कॉमन आ सकता है, कोई कॉमन नहीं आ रहा, सीधी वैल्यू पुट करते हैं सिक्स इंटू ए, हमारे पास साइड कितनी दी है सेवन सेंटीमीटर, दो बार स्क्वायर आएगा तो हम सीधा सेवन का स्क्वायर कर देंगे यहाँ पे, प्लस पाई की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन। अब रेडियस, अब हमारे पास रेडियस क्या होगी हेमिस्फीयर की, तो रेडियस यहाँ पे लिख देंगे रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर। इसका डायमीटर हमारा कितना आ रहा था मैक्सिमम सेवन, तो सेवन बाय टू ये हमारे क्या निकल के आएगी इसकी रेडियस। तो यहाँ पे लिखेंगे सेवन अपॉन में टू इंटू में सेवन अपॉन में टू, ठीक है। अब इसको ये कैंसिल कर देते हैं, यहाँ से टू से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे इलेवन बचेगा, फिर ये सेवन से सेवन कैंसिल हो जाएगा, तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं इंटू फोर्टी नाइन प्लस इसको देखो ये इसको टू से कैंसिल करेंगे तो हमारा कितना जाएगा थ्री पॉइंट फाइव, तो हम यहाँ पे कर देंगे थ्री पॉइंट फाइव इंटू इलेवन, तो हमारे पास आंसर कितना निकल के आ जाएगा, देखो यहाँ पे हमारा आंसर निकल के आ जाएगा five five six seven eight five, तो हमारे पास कितना लगेगा थर्टी एट पॉइंट फाइव। अब थर्टी एट पॉइंट फाइव निकल के जाए, अब हम इन दोनों का इंटू कर देंगे, जैसे ही हम इन दोनों का इंटू करेंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा two ninety four plus three eighty five equal to. अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे, तो जैसे ही हम इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारा आंसर निकल आएगा थ्री थ्री फाइव, ये आप खुद निकाल सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो पहले आप इसे नोट करो।
तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोला है, a hemisphere depression is cut from one face of a cubical wooden block. देखो क्वेश्चन में हमारे पास क्या बोला गया, हमारे पास एक क्यूबिकल वुडन ब्लॉक है। क्यूबिकल मतलब एक क्यूब का लकड़ी का ब्लॉक है हमारे पास, लकड़ी का एक हमारे पास क्यूब है। उसको इस, उसको कैसे काटा, उसका एक फेस काट दिया, उसके अंदर हमने क्या लिख दिया, हेमिस्फीयर रख दिया। कहने का मतलब क्या है, हमारे पास एक क्यूब है, ये कह रहा है हमारे पास इस तरीके से क्यूब है, तो इसका जो एक साइड का जो फेस है ना, जो एक साइड का ये जो पूरा फेस है, इसको काट कर इसके अंदर हमने एक हेमिस्फीयर रख दिया है। ठीक है, आगे क्या बोला है, such the diameter of L of the hemisphere is equal to the edge of the cube. आगे क्या बोला गया, हमने उसे इस प्रकार काटा हैगा, जो डायमीटर हैगा हेमिस्फीयर का वो इक्वल आ रहा है इसकी एडेज के, जितनी इसकी एडेज है उतना ही इसका क्या है डायमीटर है। किसका डायमीटर, किसके, हेमिस्फीयर का डायमीटर। जैसे कि ये हमारा क्या आएगा हेमिस्फीयर, देखो ये ब्लू कलर का क्या दिखाई दे रहा है आपको, हेमिस्फीयर, ब्लैक कलर का क्या हमारा, तो जो हेमिस्फीयर का ये जो डायमीटर है, जो डायमीटर है, डायमीटर उसका क्या आएगा एल, और वो किसके इक्वल है, जितनी इसकी एडेज है, तो इसकी एडेज भी हमारी कितनी हो जाएगी, एल ही आएगी। तो अब देखो आगे क्या बोला गया है, determine the surface area of the remaining solid. जो हमारे पास सॉलिड बचा है तो उसका हमारे पे क्या लगना है, Surface Area बताना है। अब जितना हमारा सॉलिड बचेगा उसका Surface Area फाइंड करेंगे। ठीक है, अब यहां पे लिखते हैं सॉल्यूशन। ठीक है, Surface Area की बात कर रही, देखो Surface Area की बात की है, Surface Area, अब Surface Area के बाद ये मत समझना कि हमारे लिए क्या करना पड़ेगा, उसको माइनस करना पड़ेगा, किसको, हमारे लिए हेमिस्फीयर को। देखो कर्व्ड Surface Area का मतलब होगा बाहर का एरिया। अब जैसे ही हमने इसको काट के इसको डाल दिया तो ये बाहर का ये इस तरीके से खुला हुआ, तो अब तो ये वाला एरिया भी तो हमको फाइंड करना पड़ेगा, ये वाला एरिया भी हम फाइंड, देखो किस तरीके से। सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन लिखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे द डायमीटर ऑफ हेमिस्फीयर कितना हो जाएगी, हेमिस्फीयर का डायमीटर कितना है हमारे पास, एल है। और हमारे पास रेडियस की बात करें, रेडियस, अब इसकी हेमिस्फीयर की हम रेडियस निकालें तो क्या हो जाएगा, डी अपॉन में टू, तो हमारी रेडियस क्या निकल के आ जाएगी, एल अपॉन टू। हमारे पास वैल्यू नहीं दी तो हमें एज इट इज निकालेंगे। अब हमारे पास side of the side of cube हमारे पास क्या दी है, साइड ऑफ क्यूब हमारी क्या हो जाएगी यहाँ पे एल, क्योंकि ये दोनों हेमिस्फीयर की जितना डायमीटर है उतनी ही हमारी क्या आएगी क्यूब की साइड है। अब हम बात करते हैं कि इसको करेंगे क्या, हमें फाइंड करके the surface area, area of remaining solid. अब देखो अब इसे हम कैसे करेंगे, देखो ये हमारे पास पूरा क्या है, क्यूब है। ये मान लो हमारे एक स्क्वायर के शेप में मैंने ऐसा आपको सपोज करो ये हमारा क्यूब ही है, मैंने अभी सिर्फ स्क्वायर, अब इसके अंदर हमने क्या डाल दिया है, हेमिस्फीयर डाल दिया, ये हेमिस्फीयर डाल दिया। जैसे ही हमने हेमिस्फीयर डाला, अब हमारे लिए इसकी Surface Area की बात करें तो हमें लिए ये देखो अब अंदर का ये भी Surface Area फाइंड करना पड़ेगा, क्योंकि इसको काट के अंदर का खुसा दिया तो ऊपर का खाली हो गया, तो अब ये Surface Area ये भी तो सरफेस ही बन गया। पहले हमारा क्या था, सिर्फ क्यूब था, इसके अंदर डाला तो ये भी Surface Area बन गया। तो अब हमारे लिए क्या करना पड़ेगा, तो हम क्या करेंगे, surface a curve surface area of cube में प्लस कर देंगे क्या, plus curved surface area of hemisphere. लेकिन देखो ये हमने क्या माना था, इस तरीके से हमारा क्यूब होगा। अब क्यूब के अंदर हमने क्या डाली, एक फेस काट के हेमिस्फीयर डाल दिया। अब हेमिस्फीयर, लेकिन ये जो टॉप है ये भी तो माइनस करना पड़ेगा। हमने बताया था हमारे पास जब टॉप नहीं था इसलिए हमने जरूरत थी, अब ये टॉप भी तो माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस कर देंगे, minus top of circular part of hemisphere. जो हेमिस्फीयर का ऊपर का जो टॉप है सर्कुलर पार्ट, उसे माइनस कर देंगे। ये जो सर्कुलर पार्ट है ये नहीं चाहिए हमारे पास, कर्व्ड सरफेस मतलब सरफेस की पूछा तो ये वाला सरफेस इस तरीके से हम फाइंड कर लेंगे। I hope अब आपको समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे लिखेंगे curved surface area of cube six A cube, six A square, ठीक है, प्लस हेमिस्फीयर का two pi r square plus, sorry हाँ ये माइनस, ये माइनस करेंगे, माइनस सर्कुलर पार्ट मतलब area of circle pi r square, और सिंप्लीफाई करेंगे six A square plus two pi r में पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पर बचेगा पाई आर स्क्वायर। और आगे और सिंप्लीफाई करेंगे सिक्स तो as it is L, A side हमारी क्या है एल का स्क्वायर प्लस पाई की वैल्यू हो जाएगी, पाई की वैल्यू हम एज इट इज रखी रहने देते हैं, ठीक है। रेडियस, रेडियस हमारे पास क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी रेडियस एल स्क्वायर अपॉन में फोर, टू का स्क्वायर भी कर देंगे तो हमारे पास क्या निकल के आ जाएगा, फोर करके आ जाएगा डायरेक्ट। अब इसमें से हम कॉमन क्या ले सकते हैं, कॉमन सिर्फ हम एल ले सकते हैं दोनों में से, तो हमने क्या लिख दिया एल का स्क्वायर सिक्स प्लस पाई अपॉन में फोर स्क्वायर यूनिट। अब हम यहाँ पे बताते हैं आपको स्क्वायर यूनिट क्यों लिखा, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे कोई यूनिट नहीं थी, और यूनिट मतलब मीटर भी हो सकती है, सेंटीमीटर भी होती है, किलोमीटर। स्क्वायर का मतलब क्यों लिखा, जो हमारा इसका Surface Area की बात करिए, जो बाहर का एरिया, एरिया हमारा किसमें रहता है, स्क्वायर में रहता है, इसलिए हमने स्क्वायर का लगाया। तो अब हमारे कंप्लीट हो सकती है क्वेश्चन नंबर 1 टू 5। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे इसके आगे के क्वेश्चंस। जब तक आप इन क्वेश्चंस की अच्छे से प्रैक्टिस करो, तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।